आपका स्टार्ट ही गल्थ है पिर आप मुझे सवालाद लिख कर भेज दे कि मैंने कैसे स्टार्ट करना एक आम बात जो हो रही है तो आप देखे हैं हार बात का जवाब देते हैं और आज फर्वरी को बताएगी यह को शर्म आनी तैसे मंशूर में बड़े-बड़े दावे करने के लिए उसके उपर तो आपनी सियासत को आगे नहीं चलाना चाहिए मेरा सवाल सिर्फ आप से यह था और आप से मुराद आई पीपिए उस चीज़ा रहे हैं हमने हम आप से मीडिया से ले रहे हैं वो क्यों माजी में अचे रहे हैं ये अलाई रखो रख्यों से रहा हैं एक सालाम आरइकम ऑजूर आप से प्रड़ी पहर दीय डिया है ये लिए बहता का कि मैंने आपके प्रोگ्राम में आकर आज बहुत बड़़ी गलती है आएं पहले खुन्यव और कार में चैनली आप और प्छीन से बात कि कहा, यह जा रहाए कょ असद भी खतम हो गई है और एक टरह से यह भी लेकिन आपको पता है ना कि पाकिस्तान में पाजे कोई पेश गोई करता यह ना मुघे होता है तो क्या वज़ा है कि आप की आप सिल पर अप का मौझू भी इमरांग सान थे पर जहांगी तरीन का एक जुमला बड़ा मशूर हुआ कि सुपरस्टार नहीं चाहिए सुपरस्टेम चाहिए नहीं किसी का जिमिदार हूं नहीं किसी का कोई ठेकेदार हूं और नहीं मैं तमाम इन पार्टीज के इन वियानियों से आजिए कौम को तक्सीम करके एक ऐसी क्रियेट किया जाए फिजा कि मुलक पीछे चला जाए और किसी को यहीं समय ना लगे कि हमने पॉलिटिक्स में आके असल करना क्या था मैं पॉलिटिकल आदमी हूं मैं किसी वर्दी के इदारे का या मैं किसी पॉलीस का तर्जमान नहीं हूं मैं पॉलिटिकल आदमी हूं और मैं पॉलिटिक्स के अंदर फ्रीडम औफ स्पीच का का इल हूं जिसने बात की जो बात करता है यू शूड़ आसके परस्ली क्वेस्टन करें आप इस बात से अगरी करते हैं सर जो जांगी तरिया अलीम खान अपनी दखाबी मोहिम में तकरीर करें आप उसे अगरी करते हैं पूछ मैं उनसे लूगी चले जो वो इमरान खान का जिकर कर रहे हैं किस तकरीर है सर को आज भी अलीम खान ने इमरान खान के हावाले से बहुत सारी बाते की उन्होंने जियातिया कर दी उन्होंने ये कर दिया आगे बढ़े ना मुझे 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 मं आपको मजबत रूंक दिखाए अब कि इस वां नहीं होगी तो किस से बात होगी किस चीज़ की बातब ने स्टार्ट हीा कि predator आप ने एक अब्चेक्शन आपकर बजए- अबिखे ही आपक बात का जवाब देते हैं, लिकिन आज आप इन्वाइड हो गए हैं बहुत जादा, जादा, मैं कभी भी सवाल लिख के नहीं बेगता, लेकिन मैं यह हक रखता हूँ कि मैं हर सवाल का जवाब अपने तरीके से दूँ, आप बहुत अच्छा करते हैं, आपके प्रोग्राम के स्टार्ट है, आपने एक स्टार्ट किया चीज़ को और इंसाइट किया, फुलाँ नहीं होगा, फुलाँ होगा, फुलाँ होगा, फुलाँ होगा, फुलाँ होगा, फुलाँ होगा, फुलाँ होगा, मेरे लिए मुलक हैं, आप क्यों नहीं बताते कि किसका क्या जुर्म है किसमें क्या काम के फुला होगा फुला नहीं होगा यह नहीं होगा तो वो नहीं होगा क्या नहीं होगा अदालतों के अंदर कैसे चल मैं जो यह बताएं कि मैं जाके सुब अदालतों का बाइकाट कर दूं हम क्याते क्या हैं इस मुलक से आप सारी यह बता दें अगर आप कि पारस मेरे से क्या चीज़ कूछ रही है और मेरे से क्या पूछ रही है और अब आपने का कि केसे अदालत ने उनको आउट कर दिया अब आगे बढ़े ना अब जोड़ दें उसके उपर तो आपनी स्यासत को आगे नहीं चलाना चाहिए मेरा सवाल सिफ आप से यह था और आ है यहाँ पर आप उसी को रखने करें नहीं मेरी बास होने मैं लड़ रहो है और मैंने हमारी अपनी ग्राउंड की सिच्वेशन अलाइदा है मेरे इलाके की जो थी है मैंने उसी वज़ज़ से अपना आजाद पैनल लाँच किया है एक पार्टी के टिक्ट पे इलेक्शन हुझ तो कौम को इस मीडिया और सौशल मीडिया के ऊपर लाकर आप अंटिस्ट कर देते हैं से हमें आगे नीं बढ़ना हम ने इना हम आगे बढ़ने की बात करते हैं सवाल करते हूं तब फिर पीछे हिए लेँ जा दो हमारे कौम के बच्चों को हमारे कौम के बच्चों के जन कौन सी पॉलिटिकल पार्टी मेरिट क्यों पर चलती है आपका आप जो हमारे जब तक आप प्रॉपर लोकल गवर्मेंट सिस्टम को इंप्लिमेंट करते उस वक्त तक कोई भी पार्टी कभी भी मेरिट पर टिकट नी देगी का पैसा मरे प्रॉट पर यह बिदी पर आप की से पार्टी को बम्रॉभ थे, सबस्जब के वाइब के सब्सक्रारमारे था के खिर पर जो हमारे दिखें को मैं से प्रॉटिक कर रहे हुआ क्योंकि मैं गिल्टी फील करूंगा कि मैं खुद एक अलेक्शन अपने पैनल के साथ आजाद लड़ रहा हूं सर आप यह मुझे नहीं मुझे मुझे पैगाम नहीं वरना मेरा शायद आप से जो सवालात है ना वो बिल्कुल डिफरेंट होते मैंने आपको आई पी के मैंबर मैं यकिन करें आपको बताओं इस वक्त वक्त जिस कंफ्यूजन का शिकार नौजवान है ना और उनको यह इल्मी नहीं है कि हम अमारे लिए मुल्क प्रियूरिटी है और उनका अपने मुल्क को प्रियूरिटी दीजिएगा आप इस तरफ करें तो कमाल का प्रोग्रेम सर तो शर्म आनी तैसे मंशूर में इतने बड़े बड़े दावे करने के लिए बताएं ना असलियत अमाम को कि नहीं दे सकते तीन सब्सक्राइब बिल्कुल आनी चाहिए अगर शर्म हो तो आप इस मात को मानते हैं ना कि एक कॉप्रेट कंपनी एक कॉप्रा या फिर एक पारस जानजेब और खुर्म रोकडी की गुफ्तगू सुनी पारस जानजेब ने कहा कि आपकी पार्टी अभी तक इमरान खान का जिकर करती है आपकी पार्टी हर जलसे का अगाज इमरान खान से करती है और इमरान खान पर ही खत्म करती है क्योंकि आपके पास अपना कोई मनशूर नहीं कि आप इक्तदार में आकर अवाम को क्या रलीफ देंगे बस आप हर जलसे में इमरान खान का जिकर ही करते हैं जब पारस जान्जेब ने खुरम रोकडी की हची खासी बेज़ती की तो खुरम रोकडी खुद ही कहने लगा कि मुझे आपके प्रोग्राम में आज नहीं आना चाहिए था मैंने आपके प्रोग्राम में आकर बहुत बड़ी गलती की है खुरम रोकडी ने कहा कि आप हर किसी के बारे में मुझे स्वाल करती हैं कि वो पार्टी में हर जलसे का आगाज इमरान खान से करते हैं और इखताम भी इमरान खान पर करते हैं मैं एक सियासी वरकर हूँ मैं कोई ठेकेदार नहीं कि हर किसी के बारे में मुझे पता हो जो बात करता है आप उस से जाकर बात करें और उस से पूछें मुझ سے आपने बात करनी है तो मुझ سے स्यासी सवालात करें खुरम रोकडी ने पारस जानजेब से कहा कि आपने प्रोग्राम का स्टार्ट ही गल्ट लिया है इस पर पारस जानजेब भी तब गई और पारस जानजेब ने खुरम रोकडी की हची खासी बेस्ती की और कहा कि मैं क्या अपने प्रोग्राम का स्टार्ट आपसे पूछ करूंगी और आपके बताई हुए सवालात आपसे करूंगी नाजरीन आपने इन दोनों की गुफटगू सुनी आपको इन दोनों की फाइल से क्या सबब मिला आप अपनी राय से में जरूर अगा करें नेक्स वीडियो तब मुझे दें अजाज़त अलाहाफ़ज